पाठ तेरह नारी रस्तावना महान चिन तक विचारक और कवी गुरू रविंद्रनाथ ठाकुर ने अपने इस निबंध में नारी जाती की जीवनी शक्ती का वर्णन किया है. नारी को अपनी पुरातन स्थती के नकार और नवीन की स्वीकार में संघर्ष के लंबे दोर से गुजरना पड़ा. तिर भी उसने हार नहीं मानी. स्थतियों के आगे पलायन नहीं किया. इसका सुखद परिनाम आज नारी जाती के लिए ही नहीं. हमारी पूरी मानव जाती के लिए देखिए तो कितना वर्दान सिध हो रहा है. मनुष्य की स्रिष्टी में नारी पुरातनी है. नरसमाज में नारी शक्ती को आद्या शक्ती कहा जाता है. यही वहक शक्ती है जो जीव लोक में प्राण को वहन करती है. उसका पोशन करती है. फिर भी नारी की पुरुष इस्तरियों की सहायता से बड़े हुए हैं लेकिन उन्हीं के द्वारा इस्तरियों पर सबसे अधिक अत्याचार किये गए हैं। प्रतिष्टित परिवारों में पालकी के ऊपर परदा डाल दिया जाता था। बैध्यून स्कूल में जो लड़कियां सबसे पहले भड़ती हुई थी। उनमें मेरी बड़ी बहन अग्रनी थी। वह खुले दर्वाजे की पालकी से स्कूल जाती थी। उस समय के स्रेष्ट व बदलते हुए परिवेश के साथ साथ ही यह परिवर्तन आया है। उसके लिए किसी को कभी समीती का आयूजन नहीं करना पड़ा। लड़कियों के विवा की आयू देखते ही देखते आगे बढ़ गई है। यह भी स्वभाविक रूप से ही हुआ है। जब प्राकरतिक कार उसे नदी की धारा बढ़ जाती है तो तटिय भूमी की सीमा स्वते हैं पीछे हटती है। नारी जीवन में आज सभी दिशाओं से तट की सीमा अपने आप पीछे हट रही है। जीवन की नदी महानदी हो उठी है। बाहिय व्यवहार में जो परिवर्तन होता है उसका प्र पर खड़े होकर नारी का मन नए जिड़े से विचार करने लगता है। पुराने संसकारों को जाचने का काम अपने आप आरंब हो जाता है। इस अवस्था में वहे तरह तरह की गलतियां कर जकती है। लेकिन बादाओं के धक्ये खाते खाते वहे गलतियों को सुधार भी लेती है। संकीर सीमाओं में विचार करने की आदत को यदी न छोड़ा जाए तो चारों दिशाओं में पग पग पर असमान जस्य का सामना करना पड़ता है। अभ्यास परिवर्तन में दुख है, विपद भी है लेकिन उसके डर से आधुनिक युक की धारा को पीछे नही इसलिए एक समय इस्तरी सिक्षा का इतना विरोध और उभास किया गया। उस समय पुरुष स्वेम जिन संसकारों की उपेख्षा करने लगे थे, जिन विचारों पर उन्हें संदेह होने लगा था, जिस तरह के आचरन का अब वह पालन नहीं करते थे, उन सब को नारी इवन छेतर अपने आप विस्तरित होता जा रहा है, मुक्त संसार में उनका पदारपन हो रहा है, ऐसा होने से आत्म रक्षा और आत्म सम्मान के लिए विद्या और बुद्धी का विकास अवश्यक हो गया है, आज भद्र समाज की इस्तरियों के लिए निर्शर्ता सबसे बड़ी लज्जा है, किसी समय चाते और जूते का विवहार उनके लिए लज्जस्पद था, लेकिन आज उसकी अपेक्षा निरक्षर होना कहीं अधिक लज्जस्पद है, पीशने और कूटने की करियाओं में यदि नैपुन्ने ना हो, तो आज वहा ख्याती का कारण नही जिसका मूले सार्व भौमिक है और जो केवल ग्रहस्ती के प्रियोजनों की सिद्धी तक ही सीमित नहीं है, इस अवस्था में हमारे देश की आधुनिक स्त्रियों का मन घर से बाहर निकल कर विश्व समाज में प्रवेश कर रहा है, आज प्रित्वी पर सर्वत्र इस्त्रि की विवस्ता पुरुषों के हाथ में थी, इस सब्वेता की राजनीती, अर्थनीती और समाज शासन तंत्र की रचना पुरुषों ने की, इस तरिया प्रकाश हीन अंतराल में रहकर घर का काम करती रही, यह सब्वेता एकांगी थी, इसमें मानव चित्त की संपदा को पुरानी सब्वेता को बार बार भूकंप के धक्के लगे हैं, इस सब्वेता में जो विबत्ती के कारण संचित हुए थे, उन्हें तोडने की क्रिया को कोई रोक नहीं सकता, समाधान की बात तो यह है कि नई सब्वेता के रचना कार्रे में दुनिया के प्रतियेक भाग म नहीं हुआ है, उनके मन पर जो आवरन पड़ा हुआ था, जिससे वे बाहरी दुनिया से दूर हो गई थी, वह भी दूर हो रहा है, जस मानव समाज में उनका जन्म हुआ है, उस समाज के सभी विभाग आज इस पश्टर रूप से उनकी आँखों के सामने हैं, अंध संसका के कारखानों में बनी हुई गुरियों को लेकर मगन रहना आज उन्हें शोबा नहीं देता, उनकी सभाविक जीवन पालिनी बुद्धी आज केवल घर के लोगों की नहीं, बलकि सारी मानव जाती की रक्षा के लिए प्रवठ है, हम ये आशा कर सकते हैं कि सभ्यता का नया युग आरम होगा, ये आशा यदी सफल हो, तो इस नई स्रिष्टी में नारी का कार्य पूरी तरह संपन होगा, इसमें संदे नहीं, नव्युग का आहवान यदी हमारी इस्तिरियों के मन तक पहुँचे, तो उस रक्षन शील मन के लिए यही उचित है कि युग युग की अस्वास्थेकर बंदिशों के प्रती, वह अपने मोह का त्याग करे, नारी अपने हिर्दय को उन्मुक्त करे, बुद्धी को उजवल करे, निष्ठा को ग्यान की तपस्या में प्रियुक्त करे। रविंद्र नारी, हमने क्या सिखा? रकृती ने नर तथा नारी दोनों को समान बनाया है, अतह दोनों का बराबर वहत्व है, दोनों ही सम्मान इनिये हैं। चबदार्थ, पुरातनी, बहुत पुरानी, very old, आध्या, जो सबसे पहले हुई हो, first, par, निर्दीष्ट, जिसका निर्देश किया गया हो, what happened first, अबाध, बन्धा हुआ, tied up, बाही जगत, बाहर की दुनिया, outer world, अभिग्यता, पहचान, identity, सुयोग, अच्छा अवसर, good opportunity, प् भार दिवारी, boundaries, प्रतिष्ठित, सम्वानित, honored, श्रेष्ठ, वन्शिय, उत्तम कुल से जुड़ा, superior, lineage, प्रस्थान, चले जाना, departure, स्वतह, अपने आप, खुद, self, अचल, स्थिर, immovable, प्रशस्थ, दिखाया हुआ, व्यापक, विश्परित, expensive, संकीन, संकुचित, compressed, मेल ना बैठ पाना, incompatibility, विपद, संकट, problem, परिधी, दाइरा, परिवेश, environment, निरक्षरता, अनपढ होना, अक्षर ज्यान ना होना, illiterate, नपुन्ने, निपुन्ता, कुशलता, skill, सार्व भौमिक, सारे संसार मेव्याप्त, universal, एकांगी, एक पक्षवाली, one-sided, समता, बर अठे हुए, समाय हुए, gathered, रक्षणशील, रक्षा करने वाला, protector, बंदिशो, बंधनो, restrictions, उन्मुक्त, आजाद, मुक्त, free